UP के Sant kabir nagar जिले में एक किसान नेता की हत्या कर दी गई। पुलिस के मुताबिक मामला आपसी रंजिश का लग रहा है, लेकिन हर एंगल से इसकी जांच की जा रही है। फिलहाल पुलिस ने परिजनों की तहरीर के आधार पर कुछ लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया है। UP का Sant kabir nagar जिला, यहाँ के बखेरा थाना क्षेत्र के बोरव्यास इलाके में रहने वाले लक्ष्मण पांडे की 24 तारीख की शाम को हत्या कर दी गई। आज तक संवाददाता आलमगीर की रिपोर्ट के मुताबिक लक्ष्मण पांडे bhartiya kisan union के जिला उपाध्यक्ष थे। वो किसी काम से बखेरा गए हुए थे। वापस लौटते वक्त बदमाशों ने उन पर हमला किया। हमला किसी धारदार हथियार से किया गया। इस हमले में लक्ष्मण पांडे बुरी तरह घायल हो गए और मौके पर ही उनकी मौत हो गई। घटना की सूचना मिलते ही पूरे जिले से किसान बोरव्यास इलाके में पहुंचने लगे। bhartiya kisan union के बाकी नेता भी मौके पर पहुंच गए। घटना की सूचना मिलते ही एएसपी संतोष कुमार भी पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे। शव का पोस्टमार्टम कराया गया और फिर परिजनों को सौंप दिया गया। लक्ष्मण पांडे की बेटी, जिसकी उम्र करीब 13-14 साल है, उसने मीडिया से बात करते हुए कहा कि उनका परिवार न्याय चाहता है। उन्होंने कहा कि उनके पिता की राय परिवार के साथ प्रधानी के चुनाव को लेकर रंजिश थी और इसी परिवार के लोगों ने ही उनके पिता का कत्ल किया है। वहीं bhartiya kisan union के जिलाध्यक्ष जनार्दन शर्मा ने कहा कि लक्ष्मण पांडे जी की हत्या बेहद निर्मम तरीके से हुई है। अगर हत्यारे जल्द ही पकड़े नहीं गए तो bhartiya kisan union किसी भी अधिकारी को चैन से बैठने नहीं देगा। पांडे जी बहुत ही मिलनसार थे और समाज सेवा के काम करते रहते थे। एएसपी संतोष कुमार ने कहा कि थाना बखेरा के बोरव्यास गांव में रहने वाले लक्ष्मण पांडे की हत्या की गई है। परिजनों ने गांव के ही लोगों पर आरोप लगाए हैं। पुलिस ने पूछताछ के लिए कुछ लोगों को हिरासत में लिया है। जल्द ही घटना का अनावरण किया जाएगा और दोषियों को कानून की गिरफ्त में लिया जाएगा।
बौर ब्यास गांव है थाना बखिरा का। यहाँ के एक लक्ष्मण पांडे थे, करीब 50-52 साल के एज के थे। करीब करीब 7 बजे उनकी यहाँ सर पे चोट लगा हुआ है तो उससे उनकी मृत्यु हो गई है। परिजन गांव के ही कुछ लोगों के ऊपर आरोप लगाए हैं, जिसमें हिरासत में भी कुछ लोगों को लिया गया है। पूछताछ जारी है, शीघ्र घटना का अनावरण हम लोग कर देंगे।
सर, क्या प्रथम दृष्टया क्या कुछ पाया गया?
देखिए, आप देख रहे हैं रोड के किनारे, चूँकि गांव के ही लोग हैं, आपसी प्रतिद्वंद्विता है। किसी बात को लेके जो जानकारी प्राप्त हो रही है अभी, किसी बात को लेके यहाँ मारपीट हुई है जिसमें उनकी मृत्यु हो गई है। परिजन तहरीर दिए हैं, जिनका नाम है उसमें से कुछ लोगों को पूछताछ के लिए हिरासत में ले लिया गया है।
सर, किसान यूनियन के नेता भी हैं यहाँ पे, ये कह रहे हैं कि वहाँ पे वो किसान यूनियन के नेता थे और उन्हें कुछ रंजिश वजह से मार दिया गया। क्या
हाँ, जो जानकारी ये प्राप्त हुई है कि किसान यूनियन से ये जुड़े हुए थे, अब अपनी व्यक्तिगत रंजिश थी, हम लोग जानकारी जुटाने का प्रयास कर रहे हैं, जो भी आवश्यक तथ्य होगा आपको अवगत कराएंगे।
स्थानीय अखबारों में छपी खबरों के मुताबिक हत्या के बाद आरोपी करीब 1 घंटे तक मौके पर ही रहा और गांव वालों को धमकाता रहा। पुलिस के आने से पहले वो मौके से फरार हो गया। लक्ष्मण पांडे के परिवार की ओर से दी गई तहरीर में पत्नी ने अजय राय समेत 5 लोगों पर हत्या के आरोप लगाए हैं। लक्ष्मण पांडे bhartiya kisan union के जिला अध्यक्ष भी रहे हैं और संगठन के पुराने नेता थे। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी वरुण ने। शुक्रिया।